नमस्कार, स्वागत है आपका जनादेश TV INDIA पर। मैं आपके साथ इसराइल चौधरी। देश के अंदर 2024 के चुनाव को लेकर बिसात बिछाई जा रही है, चाहे वो एनडीए हो या फिर इंडिया गठबंधन हो। इंडिया गठबंधन लगातार मजबूत रणनीति के साथ एनडीए को घेरने की पूरी कोशिश कर रहा है। बात करते हैं चौदह एंकरों के बहिष्कार की, उनके बाइकॉट की। चौदह न्यूज़ एंकरों को इंडिया गठबंधन ने उनका बहिष्कार किया है, उनका बाइकॉट किया है। क्या इस बाइकॉट से 2024 की नैया वो पार लगा पाएंगे, ये सोचने वाली बात है। देश के कोने-कोने से इस वक्त सवाल उठने लगा है कि न्यूज़ एंकरों से क्यों विश्वास उठा है, क्या वो इनके प्रति रवैया सही नहीं रखते थे या फिर कुछ और। ये तो बात है इंडिया गठबंधन के अलावा उत्तर प्रदेश में यानी लखनऊ के अंदर किसानों की एक 18 तारीख में महापंचायत होने जा रही है।
इसके इसके अलावा।
उस महापंचायत में क्या रणनीति बनेगी ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि किसान भी एक बार फिर हुंकार भरते हुए नजर आ रहे हैं और उत्तर प्रदेश के अंदर से किसानों की हुंकार वाकई में एक बहुत बड़ी आवाज़ बनती है। उन उनकी आवाज़ केंद्र सुनती है, राज्य सरकारें सुनती हैं। किसान पश्चिम उत्तर प्रदेश में लगातार रणनीति बनाकर लखनऊ के अंदर एक जो सम्मेलन उनका होगा, हम मालूम ये पड़ा है कि अन्य जो मांगे हैं उसको लेकर है। इस पूरे घटनाक्रम पर, इस पूरी रणनीति पर, इस पूरे प्लान पर भी हमारी नज़र रहेगी। चलिए अब बात करते हैं जनपद सहारनपुर की। जनपद सहारनपुर में बहुजन समाज पार्टी से निष्कासित हुए इमरान मसूद का अगला ठिकाना क्या होगा? जनपद सहारनपुर ही नहीं, उत्तर प्रदेश की जनता ये जानना चाहती है कि इस लीडर का अगला ठिकाना क्या होगा। कयास लगाए जा रहे हैं कि सोनिया गांधी से लेकर प्रियंका गांधी तक, राहुल गांधी तक बात हो चुकी है। सोशल मीडिया के माध्यम से ये जानकारी जुटाई जा रही है और हमारे सामने कुछ पोस्ट ऐसी आई हैं जिनमें ये बताने की कोशिश की जा रही है कि प्रियंका गांधी से बात हो चुकी है। यानी ये अभी तक परवान तो नहीं चढ़ी है, लेकिन कहीं ना कहीं इमरान मसूद का लग रहा है कि अगला ठिकाना कांग्रेस होगा। जाहिर सी बात है कि अगर अगला ठिकाना इमरान मसूद का कांग्रेस है तो कहीं ना कहीं जनपद सहारनपुर में गठबंधन को लेकर भी फिर एक बड़ा पेंच फंसने वाला है। यानी यहाँ बहुजन समाज पार्टी के इस वक्त जो सांसद है वो हाजी फजलुर रहमान है। अगर बहुजन समाज पार्टी गठबंधन में जाती है और गठबंधन में बहुजन समाज पार्टी को सहारनपुर लोकसभा मिलती है तो फिर कांग्रेस के इमरान मसूद कहाँ जाएंगे? यानी सहयोगी हैं, उनका कहना है कि इमरान मसूद निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे, लेकिन सोशल मीडिया से खबरें निकल कर ये आ रही हैं कि इमरान मसूद कांग्रेस में वापसी करेंगे। पहले जब इमरान मसूद कांग्रेस में हुआ करते थे तो इमरान मसूद एक कांग्रेस में एक मजबूत अपनी पकड़ रखते थे। राहुल गांधी से लेकर प्रियंका प्रियंका गांधी और अन्य जो सीनियर लीडर हैं उनके साथ इमरान मसूद बहुत अच्छे से उस, उनके तालमेल थे। लेकिन अचानक उन्होंने अन्य अन्य अलग अलग पार्टियों में एंट्री की, तो आने वाला दौर जनपद सहारनपुर के लिए किसका होगा, ये देखने वाली बात होगी। बात करते हैं अब कैराना लोकसभा की। कैराना लोकसभा की अगर बात करें तो यहाँ मौजूदा सांसद भारतीय जनता पार्टी के प्रदीप चौधरी हैं। प्रदीप चौधरी कभी कांग्रेस में हुआ करते थे, लेकिन इसके बाद वो लोकसभा का चुनाव भारतीय जनता पार्टी ने उनको लोकसभा का चुनाव लड़ाया और जीत की दहलीज पर पहुँचे। ये पूरी लोकसभा की अगर बात करें तो जनपद शामली के कांधला से भी करीब आठ से दस किलोमीटर आगे से ये लोकसभा शुरुआत होती है और जनपद सहारनपुर के सरसावा से आगे तक, चिलकाने के नज़दीक तक जाकर ये लोकसभा ख़त्म होती है। या यूँ कहें कि ये पूरी एक बहुत लंबी बेल्ट यमुना से सटी हुई है। इस बेल्ट पर मौजूदा सांसद, इस कैराना लोकसभा पर मौजूदा सांसद प्रदीप चौधरी है। यहाँ से एक चर्चा बनने लगी है, चाहे गठबंधन के हिस्से में ये लोकसभा जाए या फिर बहुजन समाज पार्टी गठबंधन से अलग रहे, तो आम आदमी की राय जो हम जानने की कोशिश करते हैं तो बात निकल कर ये आती है कि इस कैराना लोकसभा पर इकरा हसन चुनाव लड़ेगी। इकरा हसन चाहे गठबंधन के हिस्से में, समाजवादी के हिस्से में जाए या फिर राष्ट्रीय लोकदल के, कुछ लोगों का कहना यह है कि राष्ट्रीय लोकदल के सिंबल पर समाजवादी की प्रत्याशी इकरा हसन होंगी। वाकई में बड़ा दिलचस्प ये चुनाव होगा अगर यहाँ इकरा हसन को दरकिनार गठबंधन ने किया और यहाँ बहुजन समाज पार्टी गठबंधन से अलग रही, तो फिर कुछ लोगों का मानना ये है कि जो राजनीतिक जानकार हैं उनका कहना ये है कि फिर बहुजन समाज पार्टी से भी पहली प्राथमिकता जो है बहुजन समाज पार्टी की इकरा हसन रहेगी, ऐसा कुछ लोगों का मानना है। हालांकि ये बाद की बात है, इसमें सच्चाई कितनी है ये देखने वाली बात होगी। तो जाहिर सी बात है कैराना लोकसभा और सटी हुई सहारनपुर लोकसभा पर चुनाव बड़ा दिलचस्प होगा। इन तीन से चार खबरों के साथ बन रही है हमारे साथ जनादेश TV INDIA के लिए मैं इसराइल चौधरी। नमस्कार।